Hello everyone, my name is Hasan Ali and welcome to the two P X. काफ़ी टाइम से मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब थी जिसकी वजह से मैं आप लोगों के लिए वीडियोस नहीं बना पा रहा था। तो आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। काफ़ी सारे लोगों ने मुझे कमेंट्स करके कहा कि हमें cloth mockup बनाना सिखाएं ताकि वो अपनी वेबसाइट या अपने फेसबुक पेज पे जो भी उनके cloth ब्रांड है उसकी वो पिक्चर्स अपलोड कर सकें और वन क्लिक पे उसके cloth का पैटर्न, उसका cloth का dress का जो भी स्टाइल है वो चेंज कर सकें। तो बहुत इंटरेस्टिंग क्लास होने वाली है, बिना किसी इंतज़ार के स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम इस इमेज को क्रॉप कर लेंगे। क्रॉप करने के लिए बहुत आसान तरीका है। सबसे पहले हम इसका क्विक सिलेक्शन टूल में से कोई भी टूल ले लेंगे। जैसे टूल हम सेलेक्ट करेंगे हमारे ऊपर जो है वो सिलेक्ट सब्जेक्ट का ऑप्शन आएगा। जैसे सेलेक्ट सब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे वो ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेगा। हम इसमें से इस इमेज की डुप्लीकेट ले लेते हैं कंट्रोल जे करके। ये इसकी एक इमेज डुप्लीकेट आ गई है, ठीक है। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम काम इस इमेज को डीसैचुरेट कर देंगे। डिसैचुरेट क्यों करेंगे? ताकि हम जब भी अपना मॉकअप लगाएं वो ब्लैक एंड वाइट में हो, ठीक है। हमने सिर्फ ये टॉप वाली लेयर को डिसैचुरेट किया है। अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम हमने इसकी शर्ट में जो है अपना कोई भी पैटर्न, कोई भी cloth पैटर्न हमने लगाना है, तो हम सबसे पहले इसकी शर्ट को जो है वो क्रॉप करते हैं। क्रॉप करने के लिए हम अपना पेन टूल यूज़ करेंगे, ठीक है। पेन टूल यूज़ करने के लिए हमने यहाँ से इसको यहाँ से क्रॉप कर लिया, इस तरह से सिलेक्शन ले ली और हम अपने हिसाब से इसकी सिलेक्शन ले लेते हैं, ठीक है। एजेस में ख्याल रखना है, एजेस आपकी स्मूथ हो ताकि आप अच्छे से इस क्रॉप कर सकें। जब आपका मॉकअप लगे तो बिल्कुल अच्छे से हो। मैं यहाँ पर कई जगहों पर थोड़ी सी रफ सी सिलेक्शन ले लूँगा, लेकिन जब आप जो भी मॉकअप design करें तो आप कोशिश कीजिएगा कि जो आपकी सिलेक्शन हो वो स्मूथ हो और ज़्यादा जो इसके एंकर्स हैं, जो भी हैंडल्स हैं वो ब्रेक ना हुए हुए हों। आपने स्मूथली इसको कर्व जो है वो सिलेक्शन करनी है ताकि जब आपका मॉकअप फिट हो तो वो बहुत अच्छे तरीके से उसमें फिट हो जाए, ठीक है। मैं एक रफ सी यहाँ से सिलेक्शन ले लेता हूँ, लेकिन जब जब भी आप सिलेक्शन लें तो कोशिश कीजिएगा कि वो स्मूथ हो और अच्छे तरीके से आपने उसकी सिलेक्शन ली हुई हो, ठीक है। ये मैं इसलिए बाहर से ले रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी क्रॉप किया हुआ है हमने। अब यहाँ से इसके शर्ट के आगे वाले हिस्से को हम पहले क्रॉप करते हैं, ठीक है।
यहाँ से हम यहाँ पर आए, इसके हाथ को यहाँ से क्रॉप किया ताकि वो हमारी सिलेक्शन में ना आए, क्योंकि हमने सिर्फ शर्ट का एरिया लेना है जहाँ पर हमने उस cloth के पैटर्न को लगाना है, तो हम सिर्फ उस एरिया को क्रॉप कर रहे हैं अभी, ठीक है। तो ध्यान से इसको क्रॉप कीजिएगा। यहाँ से इसकी सिलेक्शन यहाँ से स्टार्ट हो गई है, यहाँ से शर्ट इसके इन अंदर की साइड चले गई है, यहाँ इसका design है, ठीक है। इसको आप अच्छे तरीके से जैसा भी जैसी भी आपके पास शर्ट हो उस हिसाब से आप इसको क्रॉप कर लीजिएगा। मैं सिर्फ एक आपको रफ से सिलेक्शन बता रहा हूँ। करने के बाद कंट्रोल एंटर प्रेस करेंगे ताकि हमारी वो जो सिलेक्शन है वो आ जाए, ठीक है। सिलेक्शन लेने के बाद हम कंट्रोल शिफ्ट जे करेंगे, जो भी हमारी लेयर है वो इसमें से क्रॉप होके ऐसे अलग से आ जाएगी, ठीक है। और हमारी कलर वाली जो इमेज है वो पीछे बैकग्राउंड पे रखी हुई है, हमें उसको कुछ छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब जो भी हमारा पैटर्न है हम उसको लगाएंगे। पैटर्न लगाने के लिए अगर मैंने पिछली क्लासेस में भी आपको समझाया कि हम सबसे पहले क्या करेंगे, अपना एक जो है कोई भी रफ सा शेप लेंगे। इस शेप को मैं कलर दे देता हूँ कोई सा भी, फॉर एग्जांपल ब्राउन कलर दे दिया मैंने। और ये जो हमारी शर्ट के साइज़ की जितनी हमने जो है एक वो ले ली, शेप ले ली, जिसको हम स्मार्ट ऑब्जेक्ट बनाएंगे ताकि हम इसमें इमेज रिप्लेस कर सकें। हम इसको राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करते हैं और इसको बोल देते हैं शर्ट फ्रंट मॉकअप, जहाँ पर हम इमेज प्लेस करेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसकी थोड़ी सी ओपेसिटी डाउन करेंगे ताकि हमारा बैकग्राउंड हमें नज़र आता रहे, और कंट्रोल टी प्रेस करेंगे। कंट्रोल टी प्रेस करने के बाद यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन नज़र आ रहा होता है वार्प का, इसको हम सेलेक्ट करेंगे। हमारे पास ऐसी सिलेक्शन आ जाएगी और हम इस एंकर्स को, इन पॉइंट्स को इसके क्लोज कर लेंगे। जितने हम क्लोज कर सकते हैं अपने design के जितना, उतना हम यहाँ पर इसको मूव कर लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा बाहर सिलेक्शन जा रही है, जाने दें, क्योंकि अभी हम इसको हम क्लिपिंग मास्क कर देंगे अपनी कट वाली इमेज में जो हमने क्रॉप करी है, तो वो ऑटोमेटिकली खुद ही इनसाइड पे चले आएगा उस एरिया के। ये हमने यहाँ से क्रॉप वाली इमेज को यहाँ पे रख दिया, थोड़ा सा ये एरिया यहाँ कर दिया, शर्ट को यहाँ पे कर दिया, ठीक है। जो भी हमारी सिलेक्शन आ रही है उसके अंदर तो हमने ये चीज़ कर दी, ठीक है। हम एंटर प्रेस करते हैं और इसकी ओपेसिटी फुल कर देते हैं। ओपेसिटी फुल करने के बाद हम राइट क्लिक करके इसको कर देंगे क्लिपिंग मास्क, ठीक है। तो क्या है, जो हमारी जो शर्ट वाली लेयर थी उसके अंदर ये मास्क हो गई है इमेज, ठीक है। अब यहीं पे हम अपना design प्लेस करेंगे, हम इस पर डबल क्लिक करते हैं। यहाँ पर हमारी जो भी जो भी हमारा cloth का पैटर्न होगा वो हम लाएंगे। हम यहाँ से हम अपना पैटर्न लेकर आते हैं, यहाँ पर प्लेस करते हैं हम इस पैटर्न को, ठीक है। और बैकग्राउंड का कलर भी इससे मैच कर लेते हैं ताकि ये ब्लेंड हो जाए इसमें, ठीक है। और इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। बड़ा करने के बाद हम थोड़ा सा design को फेड कर देते हैं ताकि ये ब्लेंड हो जाए ऊपर से, ठीक है। ग्रेडियंट लेके हमने यहाँ पर ब्लेंड कर दिया, ठीक है। जैसे ही मैं इसको सेव करूँगा, कंट्रोल एस करूँगा, यहाँ से आके सेव किया या कंट्रोल एस किया और उसको बंद किया तो ये यहाँ पर इमेज प्लेस हो गई। लेकिन अभी जो भी हमारी इमेज है वो बहुत फ्लैट नज़र आ रही है, तो हमने इसमें डिटेलिंग ऐड करनी है। तो हम क्या करेंगे, जो हमने शर्ट वाला जो एरिया था उसकी डुप्लीकेट लेंगे दो, कंट्रोल जे से हमने दो डुप्लीकेट ली, दो डुप्लीकेट लेंगे और इनको फ्रंट के ऊपर ले आएंगे, ठीक है। हम एक डुप्लीकेट को बंद कर देते हैं और एक को खुला रहने देते हैं। एक पे हम अप्लाई करते हैं मल्टीप्लाई, ठीक है, इसका नाम रख देता हूँ मल्टीप्लाई, और एक पे हम अप्लाई करेंगे स्क्रीन, ठीक है। मल्टीप्लाई वाली स्क्रीन सेलेक्ट करी और इसको ब्लेंडिंग मोड में जाके इसको मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमारे पास कलर आ गए। थोड़ा सा हम इसको लेवल पे लेकर आते हैं, जो इसके जो ब्राइटनेस है वो हम बढ़ाएंगे, ठीक है, ताकि हमारा जो है वो मॉकअप ओरिजिनल कलर में नजर आए, ठीक है। हमने इसमें इसमें जो है जब मल्टीप्लाई करते हैं तो वाइट ऑफ होता है, तो हमने इसमें बिल्कुल वाइट ऑफ कर दिया, ठीक है। अब हम ऊपर वाली स्क्रीन को ऑन करते हैं, लेयर को ऑन करते हैं, सॉरी। अब हम इस पर स्क्रीन मोड लगाएंगे। जैसे ही मैंने स्क्रीन लगाया तो ये इमेज बिल्कुल फेड हो गई। अगेन हम इस पर कंट्रोल एल प्रेस करेंगे, अगर आप मैक यूजर है तो कमांड एल प्रेस करेंगे। जैसे ही एल प्रेस किया लेवल्स आ गए हमारे पास। लेवल्स में से हम इसका ब्लैक जो है वो थोड़ा सा और ऑफ कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारे ओरिजिनल कलर में आ गया, ठीक है। देख रहे हैं बिल्कुल रियलिस्टिक मॉकअप लग रहा है। इसी तरह से हम क्या करेंगे, हमारी जो स्लीव्स थी, हमारी जो पीछे जो लेयर हमने रखी थी उसमें से हम इसके स्लीव्स भी निकाल लेते हैं, ठीक है। स्लीव्स को भी क्रॉप कर लेते हैं, ठीक है। ये वाली लेयर अगर हम ऑफ करके देखेंगे तो स्लीव्स हमारी यहाँ पर है। तो हम क्या करेंगे, स्लीव्स को सिर्फ यहाँ से क्रॉप करते हैं क्योंकि ऑलरेडी वो बैकग्राउंड से क्रॉप हुई हुई है। तो हमने इसको यहाँ से क्रॉप किया और यहाँ पे रफ सी सिलेक्शन बाहर से निकाली क्योंकि ऑलरेडी ये वाला एरिया हमने पिछली वाली इमेज में क्रॉप किया था। कंट्रोल एल प्रेस किया तो कंट्रोल शिफ्ट जे कर दिया, ये वाली लेयर अलग से हो गई, ठीक है। हम इसका भी मॉकअप बना दें। अब हम क्या करेंगे, अगेन एक शेप लेंगे और हम स्लीव्स के साइज की इसको शेप रख देते हैं। फॉर एग्जांपल ये स्लीव इस तरह की है, ठीक है। अगेन हम इसको राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करेंगे और वही प्रोसेस जो हमने किया था, इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी डाउन की और इसमें हमने वार्प टूल लगा दिया। वापस कंट्रोल टी प्रेस किया, वार्प लगाया और इसको यहाँ पे खींच के ऊपर की साइड लिया है, ठीक है।
यहाँ से ये design यूँ बढ़ा दिया, यहाँ से थोड़ा सा ऊपर कर लिया, ये पॉइंट्स हम यहाँ पे लेकर आ जाएंगे, ठीक है, ताकि हमारी जो भी इमेज हो वो यहाँ पर आ जाए आसानी से। इसकी आपको सेटिंग करनी पड़ेगी। अगेन थोड़ा सा बाहर जा रहा है, जाने दीजिए, ठीक है। यहाँ से ये कर्व मेंटेन होना चाहिए ताकि आपका design, आपका जो पैटर्न है वो खुद ही कर्व में आ जाए। हमने बस सीधा पैटर्न लगाना होगा। इसको वार्प लगाने का सबसे बड़ा रीज़न ही ये है कि जब हम यहाँ पर कोई भी प्लेन इमेज लगाएं, कोई स्ट्रेट इमेज लगाएं, तो वो ऑटोमेटिकली जो है वो कर्व में आ जाए, ठीक है। जितनी बार अब आपको बार बार उसके लिए कर्व यूज़ नहीं करना पड़ेगा, आपको वो नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। हमने यहाँ पे एंटर प्रेस किया, इसकी ओपेसिटी फुल की और अगेन वही स्टेप, राइट क्लिक करके इसको क्लिपिंग मास्क कर दिया, ठीक है। वरना ऑप्शन प्रेस करके जैसे आप करेंगे यहाँ पे ये अनक्लिपिंग मास्क हो गया और ये क्लिपिंग मास्क हो गया, ठीक है। अगेन हम इसके इसमें गए, क्लिपिंग मास्क में डबल क्लिक किया, यहाँ पर आ गए। यहाँ पर हमने अपना design पैटर्न लगाया, जो भी हमारा design पैटर्न है हमने वो यहाँ पर लगाया। बैकग्राउंड का कलर चेंज किया हमने, डबल क्लिक किया, यहाँ से पिक किया और अपने पैटर्न को थोड़ा सा फेड कर दिया, ग्रेडियंट टूल लेके फेड कर दिया, ठीक है। जैसे ही मैं यहाँ से फाइल में जाके इसको सेव करता हूँ और इसको बंद करता हूँ, ये ऑटोमेटिकली वहाँ पे अप्लाई हो गया, ठीक है। अब सेम यही प्रोसेस इसके हमने स्लीव्स के साथ भी करना है। इसके स्लीव्स की जो है वो दो डुप्लीकेट्स लेनी है, सही है। डुप्लीकेट लेने के बाद अगेन दोनों को इस लेयर के ऊपर वाली साइड पे रखना है। एक पे हम लगाएंगे इस मल्टीप्लाई, ठीक है, और लेवल से इसके वाइट को एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। ठीक उसी तरह हमने दूसरी लेयर पे लगाना है स्क्रीन और लेवल से इसके ब्लैक को एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। यही सेम पैटर्न आपने हर जगह पे लेके चलना है और आप इजीली इसके पूरे इस पे मौका पे लगाएंगे। अच्छा, सेम चीज़ मैं दूसरी वाली स्लीव के साथ भी कर लेता हूँ। हमने यहाँ से एक रफ सी सिलेक्शन ली फॉर एग्जांपल, ठीक है। मैं बिल्कुल बहुत ज़्यादा रफ सी सिलेक्शन ले रहा हूँ, आपने अगेन अपने मॉकअप के हिसाब से लेनी है, ठीक है। अब मैं यहाँ से पेन टूल से इसकी सिलेक्शन ले लेता हूँ वापस, ये बाहर वाला एरिया, सॉरी, यहाँ पे क्लिक किया, और ये बाहर से हमने इसकी सिलेक्शन ले ली, कंट्रोल शिफ्ट जे कर दिया, ये अलग से हो गई लेयर वापस, ठीक है। ठीक है, इसी पे अगेन हम वही सेम प्रोसेस अपना हमने शेप ली, कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट किया, इसको ओपेसिटी डाउन की, कंट्रोल टी प्रेस किया और इस पर वार्प लगा दिया। इसके कर्व्स को आराम से आप मेंटेन कीजिएगा, सही। एंटर प्रेस किया, राइट क्लिक करके हमने इसको क्लिपिंग मास्क कर दिया और उसकी ओपेसिटी फुल कर दी, ठीक है। ठीक है, यही सेम हम इसमें गए, इसके डबल क्लिक किया, इस पर पैटर्न लगाया अपना, बैकग्राउंड कलर चेंज किया और इसको फेड कर दिया ग्रेडियंट लगा के, सही। कंट्रोल एस किया सेव और कंट्रोल डब्ल्यू किया ताकि ये विंडो क्लोज हो जाए ये वाली। तो यहाँ पे ये चीज़ अप्लाई हो गई, ठीक है। सेम स्लीव्स की दो डुप्लीकेट्स लिए हमने, उन दोनों डुप्लीकेट्स को ऊपर वाली साइड पे रखा, जो भी हमारा मॉकअप था उसके ऊपर वाली साइड पे, एक पे लगाया मल्टीप्लाई और उसके कलर एडजस्ट कर लिए, और एक पे लगाया स्क्रीन, स्टेप सब सेम हैं, स्टेप्स जो हैं वो सबके सेम हैं, बस आपने इस चीज़ को याद रखना है, इस टेक्निक को समझ लेना है। बाकी इस टेक्निक के थ्रू आप जितने भी मॉकअप आप बनाना चाहें वो इजीली आप बना सकते हैं बगैर किसी मसले के, बगैर किसी उसके, ठीक है। अब हम आते हैं, हम इसकी इस, जो है वो ट्राउज़र की तरफ आते हैं। ट्राउज़र को भी हम क्रॉप कर लेते हैं, ठीक है। पेन टूल से हमने यहाँ से ट्राउज़र को भी क्रॉप कर लिया, ठीक है। मैं दोनों जो हैं वो पाइचे ले रहा हूँ एक साथ, इन दोनों को एक साथ क्रॉप कर रहा हूँ और कंट्रोल शिफ्ट जे अगेन, तो ये हमारे पास ये पांचा ऐसे अलग से आ गया। अभी जो बैक वाली लेयर है हम इसको रिमूव कर देंगे ताकि हमारे हाथ पाँव जो है वो क्लियर नज़र आ जाए, ठीक है। ये हमारे पास कलर में आ गए। बस अब हमने ट्राउज़र पे भी वही इफेक्ट लगाना है। अगेन क्या किया हमने, जो है वो एक इसके हिसाब से एक बॉक्स लिया, इसको कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट किया, राइट, और हमने इसको मास्क कर दिया, ठीक है। मास्क करने के बाद हम इस पे गए, इस पे यही पैटर्न लगाया दोबारा, बैकग्राउंड चेंज किया, डबल क्लिक किया, ओके किया, इसको फेड किया, ग्रेडियंट लगा के ताकि ये ब्लेंड हो जाए। इसको सेव किया और इसको बंद कर दिया, तो यहाँ पे अप्लाई हो गया। सेम वही प्रोसेस, दो दफ़ा डुप्लीकेट ली। इस प्रोसेस को आप याद कर लें ताकि ये आप जब भी किसी भी चीज़ का मौका बनाने जाएंगे ना, आपको ये बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई लगाएं और इसको स्क्रीन करें, लेवल से एडजस्ट कर लिया लेवल्स इसके। तो देखा हमने कितनी इजीली इसको इस इसका मॉकअप क्रिएट कर लिया। अब ये एडिटेबल मॉकअप है। अगर आप अगर आप चाहते हैं कि इसका कोई इस शर्ट का वापस कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप इस पर डबल क्लिक करें, हमारा जो पैटर्न है उस पैटर्न को चेंज कर दें, रिप्लेस कर दें। अगर आपके पास कोई भी इमेज है इसको सेव करेंगी, ये वहाँ पर ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा खुद ही, हमने कोई जो है वो एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत भी नहीं है। सेम हमने स्लीव के साथ भी किया, यहाँ पर भी हमने ला के स्लीव्स पे ये पैटर्न रखा, इसको सेव कर दिया। ये वाली स्लीव को सिलेक्ट करा जो हमारी स्मार्ट ऑब्जेक्ट वाली है, यहाँ पर ला के हमने इसको एडजस्ट किया और अब सेव करके बंद किया तो ये अप्लाई इसके ऊपर भी हो गया। यही पैटर्न हम अपने पाइचे पे भी लगाते हैं, पजामा पे भी लगाते हैं। ये ला के सेव किया, बंद किया, ये यहाँ पर ऑटोमेटिकली पूरी इस चीज़ पे अप्लाई हो गया। तो विद इन वन क्लिक आप इजीली इसको चेंज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कर लीजिए, और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे टाइम पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज़।